हाई फ्रेंट्स मैं हूँ परदीप और परदीप डीजे ब्लोक्स में आप सभी का स्वागत करते हैं और आज आहुजा का डाइवर उनिट लेकर के आगे हैं देख सकते हैं इसी को अभी हम खोलेंगे और एक में आवाज बहुत ही कम आ रहा है और कम आने का क्या कारण है आप कराण को हम अभी इसको खोलने के बाद पर दिखाएंगे फ्रेंट्स बहुरेंड देख लिए 40ाट का यूनिट है छलिए 70 को खोलने के बाद फिर हम आपको दिखाते हैं चलिए तो लीजिए सामसे खोल लिए है और इसको उपर करते हैं और एक बाकी है इसको भी खोल लेते हैं तो लीजिए इसको उपर करते हैं फ्रेंट्स देख सकते हैं тра बड़ को भी हटा दिया है क्योख झारो बगल से कट गया है इसी की कारण से sound कम आ रहा था फ्रेंट्स देख सकते हैं तो चलिए मेल्टी मीटर से पहले चेक करते हैं कि इसमें मेरा डाइवर यूनिट में डाइफरन्स हाई है या नहीं है तो देख सकते हैं तो यह मेरा कोयल बिल्कुल सही था सिर्फ यह चारो बगल से कटने के कारण से sound कम आ रहा था तो चली फ्रेंट्स इसको हटाते हैं पहले और दूसरा वाला यूनिट खुलते हैं और खुलने के बाद फिर हम आपको दिखाते हैं फ्रेंट्स कि उसमें sound क्यों नहीं आ रहा था तो यह इसको पहले रखते हैं तो side में रखने के बाद दूसरा वाला भी हम खुल लेते हैं और खुलने के बाद फिर हम आपको दिखाते हैं फ्रेंट्स और इसको भी हम मल्टिमिटर से चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रोब्लम है तो देख सकते हैं इसमें भी कहीं कोई दिकत नहीं आ रहा है नहीं साइड से खड़ा हुआ है तो चलिए पहले इसको चेक करते हैं मल्टिमिटर के द्वारा इसके बाद पता चलेगा कि इसमें यहां मेरा सही है यहां नहीं है तो लिजी फ्रेंट्स देख लिजी तो यहां मेरा कोईल कहीं से ब्रेक कर गया है यहां से भी नहीं आ रहा है यहां से भी तो चलिए फ्रेंट्स सबसे पहले इसको हटाते हैं और यहां से निकाल के पहले हटा लेंगे इसके बाद फिर एक एक करके एक साइट का हम हटा लिए हैं दुसरे साइट का भी अभी हम हटाते हैं सोल्डिंग आइरेन के साहता से और किस परकार से आपको चैंज करना है आगे हम दिखाएंगे फ्रेंट्स और लगाने का तरीका क्या होता है बहुत सारे भाई चैल देबाजी में देख सकते हैं पहले आपको दिखा लेते हैं डाइफरम जो कि हम नया ऐसे परचेस कर लिए हैं और आपको दिखाएंगे का MRP 99 रुपिस आपको देखने के लिए मिलेगा और अच्छे तरह से इसे साप करने के बाद फिर से हम इसमें जब सेट करेंगे तो देख सकते हैं पलस और माइनस का आपको ध्यान रग कर ही इसमें सेट करना है L1 पलस होता है L2 माइनस होता है तो यहाँ देखकर ही कि आपको साउंड क्वाल्टी में किसी परकार का कोई दिकत नहीं आए और अच्छे तरह से सोल्डरिंग करने के बाद फिर हम आगे आपको दिखाते हैं तो लिजे हम अभी सोल्डरिंग कर रहे हैं थोड़ा वीडियो हम कट कट करके आपको दिखाएंगे तो कि वीडियो लंबा हो जाएगा फ्रेंट्स इसलिए आपको हम पुरा सीन नहीं दिखाएंगे तो हम सोल्डरिंग करने के बाद इसका जो बाकी जो वायर बचा हुआ है उसको पहले कट कर लेते हैं तो एक साइट का कट कर लिए हैं और दुसरा साइट का भी हम इसे कट कर लिए हैं प्रेंट्स देख सकते हैं और प्लस और माइनस का इसमें अच्छे से ध्यान रखना है तो लिजे फ्रेंट्स देख सकते हैं एक का हम complete कर लिए हैं दुसरे वाला भी हम देख सकते हैं इसको भी cut करके हटा दिये हैं और एक बाकी है मेरा इसको भी हटा लेते हैं इसके बाद फिर हम आगे का process आपको दिखाते हैं विडियो लंबा होने के कारण बीच बीच में आपको हम काट दिये हैं फ्रेंट्स देख सकते हैं और इसमें आपको एक चीज दिखाते हैं सही से पलस और माइनस लगा है या नहीं एक बार चेक कर लें तो चलिए आपको हम दिखाते हैं तो यहां देख सकते हैं L2 माइनस होत और उधर भी हम आपको डाइप्रम में भी लिखा हुआ आपको दिखाएंगे L2 देख सकते हैं सही से लगा है या नहीं देखी हम यहां आपको दिखाते हैं प्रेंट से तो देख लिजे इधर से इसमें भी देखी यहां लिखा हुआ है L1 L2 देख सकते हैं साइड में भी L2 जो कि माइनस होता है और L1 प्लस होता है तो यह चीज ध्यान में रखकर ही सेट करना पड़ता है नहीं तो आपको sound quality इसमें सही से नहीं मिलेगा और इधर आप देख सकते हैं कि लगाने से पहले अच्छे तरह से पेपर की साहता से पहले देखिए इसको चारव बगल घुमा के आपको साप कर लेना है डस्ट को साप कर लीए हैं और दुसरा को वाला भी अभी हम साप कर रहे हैं तो आप इसको जरूर से जरूर साप कर लें कांकि अंदर में बहुत सारा डस्ट पड़ा हुआ रहा था जिसके कारण से क्वाइल तो चलिए फ्रेंट्स देख सकते हैं और लगाते समय एक चीज का जरूर ध्यान रखिएगा देख सकते हैं यहां कटिंग और इसका देखिए यहां उपर में देखिए इसमें दाग दिया है इसको और इसको दोनों को मिला कर ही एक जगह से सेटिंग करें नहीं तो आपको हम सेटिंग करने के बाद आपको हम इसे हम मल्टी मिटर की साहता से आपको चेक कर देते हैं फ्रेंट्स देख लिजे इसमें बिल्कुल सही है और आपका इसमें बोडी भी चेक करना पड़ता है कहीं इसमें भी तो लिकेज नहीं आ रहा है तो देख सकते हैं मेरा बिल्कु कि हो गया है और इसका भी हम बोडी चेक कर लेते हैं एक बार कि कहीं मेरा इसमें बोडी तो नहीं है तेकि इसमें भी मेरा कोई दिकत नहीं आया